हाय girls, तो आज के इस वीडियो में मैं कुछ hygiene सीक्रेट्स आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। जैसा कि आप तो जानती हैं कि हम girls को कितना ज़्यादा hygiene रहने की ज़रूरत होती है, क्योंकि ज़रा सा भी कुछ होता है तो हमें प्रॉब्लम्स होनी स्टार्ट हो जाती हैं। इसलिए तो ये सब प्रॉब्लम दूर करने के लिए हम कुछ टिप्स का यूज़ करेंगे अपने लिए। क्या होता है ना, अक्सर हमारी बॉडी में स्मेल आती है, तो ये टिप्स आप यूज़ करेंगे ना तो इससे क्या होगा कि आपकी बॉडी में स्मेल भी नहीं आएगी और आप बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेंगे। समटाइम क्या होता है कि हम ये कुछ टिप्स यूज़ नहीं करते हैं और हम जैसे कि बाहर वगैरह जाते हैं तो अपने पसीने वगैरह वैसे समर सीज़न है तो हो जाते हैं तो बॉडी से स्मेल आने लग जाती है। तो कुछ टिप्स का यूज़ करेंगे ना तो डेफिनेटली आप उसको अच्छा रिजल्ट पाएंगे उससे। ये निविया का डिओडोरेंट है और ये सच में बहुत ज़्यादा अच्छा है, इसकी स्मेल बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप इसको आफ्टर बाथिंग यूज़ कर सकते हैं और ये वाइटनिंग के पर्पज़ से है और जो भी जैसे स्किन वगैरह ब्लैक हो जाती है ना अंडर आर्म्स की, उसके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। तो अब यहाँ पे हमारा क्या है कि सेकंड बॉडी शावर जेल है। आप साबुन से अच्छा है ना कि शावर जेल का यूज़ करिए, क्योंकि इसके अंदर जो फ्रेगनेंस आती है ना बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। ये मार्केट में मेडिकल्स वगैरह पे या फिर ग्रोसरी की शॉप पे ना आपको ईज़िली अवेलेबल मिल जाएगा। आप कोई सा भी ब्रांड का ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये आयुर्वेदा का ले रखा है और बहुत ज़्यादा अच्छा है ये वाला शावर जेल और सच में इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। इसके बाद ना जैसे हम कहीं बाहर वगैरह जाते हैं तो लेडी perfume लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हम लोगों को, क्योंकि बॉडी स्मेल करती है ना तो भी अच्छा नहीं लगता है। तो कोशिश करें कि आप perfume वगैरह हमेशा अपने पास रखें अक्सर। हाँ, बेशक यूज़ नहीं करना, लेकिन उसको आप हमेशा स्टोर करके रखें ताकि कहीं भी अर्जेंट में जाना पड़ जाए तो उसका यूज़ कर सकें हम। तो यहाँ बात करते हैं हम हेयर सीरम की, और हेयर सीरम को हम कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि जो सीरम है ना वो आपके बालों को इतना ज़्यादा ग्लॉसी शाइनिंग कर देता है और सच में बहुत ज़्यादा अच्छे कर देता है बालों को। तो आप सीरम आप कोई सा भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। आफ्टर वॉश, जैसे आपने बाल वॉश कर लिए है, इसके बाद ना आप सीरम लगा लीजिए, जैसे कि फिफ्टी परसेंट आपके बाल गीले हों और फिफ्टी परसेंट सूख चुके हों, तो मतलब कि गीले बालों में नहीं लगाना है ज़्यादा, जिसमें पानी टपक रहा हो, नॉर्मल आपको लगा लेना है। इसके बाद हम यूज़ करते हैं फेस सीरम की। अब समर सीज़न है तो फेस सीरम आप वो वाला लगाइए जो कि नॉन स्टिकी हो। तो यहाँ पर मैं जो सीरम यूज़ करती हूँ वो डर्मडॉक का सीरम है और ये बहुत ज़्यादा अच्छा सीरम है। ये आप डे नाइट दोनों टाइम में लगा सकते हैं। ये देखने में बेशक आपको छोटा लग रहा होगा, लेकिन इसके जो दो ड्रॉप्स आप लगाएंगे ना फेस के ऊपर, ये पूरे फेस में अप्लाई हो जाएगा और काफ़ी अच्छे तरीके से अप्लाई होता है। तो ये सीरम मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो ये है under arm lightening roll on. तो ये मैंने सनफे का ये रोल ऑन मंगाया था और सच में इसकी भी खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी है, भीनी भीनी सी। तो आप जैसे नहा वहा के आते हैं, जैसे बाथिंग करके आते हैं ना, तो आप ये जो है सनफे का अंडर आर्म्स रोल ऑन, आप इसका यूज़ करिए। इसकी खुशबू इतनी भीनी भीनी है, इतनी अच्छी खुशबू है, आप इसको एक बार लगाएंगे ना आपको इतना अच्छा फ्रेश फील होगा। इसको लगाने के बाद पूरे टाइम आपको फ्रेश फील होगा।
इसके बाद ये आप देखते हैं ना लिप ग्लोस है। नॉर्मल आप घर में रहते हैं या बाहर जाते हैं तो अब पता है क्या है, समर सीज़न में हम ज़्यादा डार्क लिपस्टिक नहीं लगा सकते क्योंकि एक तो गर्मी, ऊपर से ना चेहरा भी थोड़ा सा पता ना गर्मी से कैसा हो जाता है। तो कोशिश करें कि लिप ग्लोस का ही यूज़ करें क्योंकि लिप ग्लोस है जो आपको बहुत लाइट वेटेड दिखाएगी और बहुत ज़्यादा सिंपल भी दिखाएगी और इससे बहुत ज़्यादा नेचुरल लुक भी लगेगा। ये छोटी मोटी चीज़ें तो आप अपने पर्स में भी कैरी कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी भी होती है और रीज़नेबल भी होती हैं। hygiene को ध्यान में रखते हुए हमें वी वॉश का यूज़ ज़रूर करना चाहिए क्योंकि पीरियड्स टाइम में क्या होता है ना कि जब एक तो समर सीज़न है, पीरियड्स टाइम में ये होता है कि हमें ईचिंग वगैरह बहुत ज़्यादा होने लगती है और आउट ऑफ़ कंट्रोल हो जाता है कभी कभार। तो उस सिचुएशन में क्या करें आप, एक वी वॉश आप रख लीजिए, ठीक है, तो उसे वॉश करने से काफ़ी ज़्यादा आपको आराम मिलेगा। तो ये सब बॉडी केयर आपके पास नॉर्मली होने चाहिए कि आपकी अर्जेंट में काम आ जाए, ताकि इंटीमेट एरिया पे कोई भी इन्फेक्शन वगैरह ना हो। तो ये बहुत ज़्यादा सही है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं बॉडी लोशन की। बॉडी लोशन होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जितनी ज़्यादा हमारी स्किन मॉइस्चराइजिंग होगी उतना ही पिंपल्स, एक्ने, छाइयाँ ये सब दूर रहेंगी, क्योंकि जब चेहरा हमारा मॉइस्चराइज़र होता है ना बहुत ज़्यादा, तो ये सारी प्रॉब्लम्स ऑटोमेटिकली दूर हो जाती है। ड्राई स्किन पे ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है, एक्ने हो जाते हैं, स्कार्स हो जाते हैं, तो जो ड्राई स्किन होती है ना उसमें मतलब कि प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो कोशिश करें कि हमेशा अपने फेस को मॉइस्चराइज़र रखें और एकदम क्लीन रखें। तो यहाँ पर वैसे तो मैं डर्मडॉक के मतलब कि जो प्रोडक्ट है वो ज़्यादा यूज़ करती हूँ, तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पे डर्मा का ले रखा है फेस वॉश। तो ये आप डे में भी यूज़ कर सकते हैं और नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं। वन परसेंट सिलिकॉन है इसके अंदर और बहुत ज़्यादा अच्छा है ये। ये डेली फेस वॉश है, आप इसको दिन में भी और रात में भी दोनों में यूज़ कर सकते हैं। साबुन से अच्छा है कि आप फेस वॉश का यूज़ करें। तो यहाँ पे मेरे पास है ये बॉडी स्क्रब, यानी कि इसे हिंदी में कुछ लोफा टाइप का भी कहते हैं, लेकिन हम तो इसे बॉडी स्क्रब कहेंगे। तो इसका आप यूज़ करिए नहाते टाइम। शॉवर जेल डालकर इसको अच्छे तरीके से अपने बॉडी पे स्क्रब करना है। देन जितने भी मैल वगैरह जो जमा होती है ना इंटीमेट एरिया पे या फिर आपके हाथों में, पैरों पे, कहीं भी, तो इससे आप अच्छी तरह से वॉश कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हेयर मसाजर है और बालों की ग्रोथ के लिए, अच्छे बाल बनाने के लिए आपको हेयर मसाजर का मस्ट यूज़ करना चाहिए, क्योंकि मसाजर जो होता है ना हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है। ऑयल का यूज़ करने के बाद ही मैं अपने हेयर्स में मसाज करती हूँ, जिससे मुझे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है और अच्छा भी लगता है। और इससे क्या होता है ना कि ब्लड सर्कुलेशन होने की वजह से हमारे बाल बहुत तेज़ी से ग्रोथ करते हैं। तो ये सारे प्रोडक्ट है जो hygiene के लिए यूज़ करती हूँ मैं, जो कि मुझे फ्रेश फील कराते हैं और मुझे बहुत अच्छा भी लगता है। अब बात करें हेयर शैम्पू में, हेयर शैम्पू जो होता है ना आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपके बालों को सूट करता है वही लगाइए। तो यहाँ पे मैं लॉरियल का यूज़ करती हूँ। और समर सीज़न है, वैसे भी बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, तो इस टाइम में ना क्या होता है कि बाल टूटते हैं। तो आपके बाल अगर टूटे तो इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब मौसम चेंज हो जाएगा ना, समर से आके थोड़े से मौसम न्यूट्रल हो जाएगा, तो आपके बाल भी अच्छे हो जाएंगे।
आई होप कि आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है ना गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर भी कर देना। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys, love.